namaskar doston doston अगर आप भी अपना चैनल monetize करा रहे हैं और आपके पास इस तरह से एरर आ रहा है तो दोस्तों इस एरर को कैसे दूर करेंगे। दोस्तों वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखिएगा, अगर ज़रा भी आप गलती करते हैं तो प्रॉब्लम बढ़ जाएगा। दोस्तों अगर यह एरर आ गया तो समझ लीजिए 24 घंटा का पनौती लग गया है, क्योंकि इसको दूर होने में कम से कम 24 घंटा लगता है। दोस्तों इसको दूर करने के लिए पहले आप अपने लैपटॉप या मोबाइल में अपने डॉक्यूमेंट्स जैसे वोटर आईडी हो गया, डीएल हो गया या पासपोर्ट हो गया, उसका फ़ोटो रख लीजिए। और दोस्तों अगर आप अपने लैपटॉप में या मोबाइल में कई सारे ईमेल ऐड करके रखे हैं तो उसको रिमूव कर दीजिए, बस आप उसी को रखिए जिससे आपका AdSense बनाना है। दोस्तों अगर आपका YouTube चैनल अलग है और AdSense किसी अलग ईमेल से बना रहे हैं, मतलब ईमेल अलग अलग रहे, तो दोस्तों आप बहुत ध्यान से बनाइएगा, क्योंकि थोड़ी सी गलती अगर आप कर देंगे तो फिर आपको समस्या आ जाएगी। दोस्तों इसको कैसे दूर करेंगे तो आइए आपको बताते हैं अपने लैपटॉप पे कि इसको कैसे दूर करते हैं। दोस्तों आइए चलते हैं अपने लैपटॉप के स्क्रीन पर।
तो दोस्तों जब आप यहाँ सबमिट पे टच करते हैं तो आपको इस तरह से आता है। दोस्तों आप इसको काट दीजिए या ओके कर दीजिए। जब आप इसको ओके करेंगे तो फिर से जब इसको आप सबमिट पे टच करेंगे तो सेम यही प्रॉब्लम आएगा। दोस्तों आइए आपको दिखाते हैं फिर से सबमिट पे टच करके। दोस्तों यहाँ सबमिट पे अगर हम टच करते हैं तो सेम यही प्रॉब्लम आ गया। दोस्तों अब यहाँ पे आप देख सकते हैं एक फॉर्म का ऑप्शन है। दोस्तों आप इसको टच करिए। जब इसको आप टच करेंगे दोस्तों तो इस तरह से आपके पास एक फॉर्म भरने के लिए आ जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पर अपना नाम भर सकते हैं। आप वही नाम भरिए जो आपके आईडी में है, फिर वही एड्रेस भरिए दोस्तों जो आपके आईडी में है। दोस्तों दोस्तों नाम और एड्रेस भरने के बाद आप थोड़ा नीचे आएंगे तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पे दोस्तों आपको AdSense सेलेक्ट करना है। दोस्तों देख लीजिए यहाँ पे दोस्तों आप टच करिए, उसके बाद आपके पास कई ऑप्शन आ जाएगा। देखिए तो यहाँ पे दोस्तों आपको AdSense सेलेक्ट करना है। दोस्तों इसके बाद आप पेमेंट प्रोफाइल आईडी निकालने के लिए आप यहाँ पे टच करिए। दोस्तों आप ध्यान दीजिएगा कि आप जिस ईमेल से AdSense बना रहे हैं उसी का पेमेंट प्रोफाइल आईडी लगना चाहिए। गलती से आप किसी और का पेमेंट प्रोफाइल आईडी ना डाल दें। दोस्तों इसीलिए मैंने शुरू में कहा था कि आपने फालतू जो ईमेल है आप उसको रिमूव कर दीजिए। दोस्तों आप यहाँ से इसको कॉपी कर लीजिए और यहाँ पे ला के पेस्ट कर दीजिए। पेस्ट करने के बाद दोस्तों आप थोड़ा नीचे आएंगे। दोस्तों थोड़ा नीचे आएंगे तो आप यहाँ पे दोस्तों अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड कर लीजिए। दोस्तों अगर आपके डॉक्यूमेंट पे नाम और एड्रेस एक पर ही है, मतलब सामने ही है, तो आप दोस्तों यहाँ पे यस कर सकते हैं, मगर अधिकतर में एड्रेस पीछे साइड होता है तो आप वहाँ पे नो करेंगे तो आपको नीचे इस तरह से ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों फिर आप यहाँ पे यस करेंगे तो दोस्तों आपको फिर नीचे आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के लिए ऑप्शन मिल जाएगा। तो दोस्तों अब यहाँ डॉक्यूमेंट का पीछे वाला हिस्सा आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं जिस पे आपका एड्रेस लिखा है। मगर दोस्तों याद रखिए आपको आधार कार्ड नहीं अपलोड करना है, क्योंकि आधार कार्ड मान्य नहीं है। आधार कार्ड डालेंगे तो फिर आपको दिक्कत हो जाएगा। दोस्तों जब इसको आप अपलोड करेंगे तो आपको यहाँ पे के बी या एम बी आपको शो करेगा। दोस्तों उसके बाद आप इसको सबमिट भी कर दीजिए। दोस्तों इसके बाद आप यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। दोस्तों अब आपको ईमेल का इंतज़ार करना पड़ेगा। करीब 20 घंटे 25 घंटे के बाद आपके ईमेल पे एक इस तरह से ईमेल आ जाएगा। दोस्तों आप देख सकते हैं, मैं आपको ओपन करके दिखा दे रहा हूँ। दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं अकाउंट वेरीफाई का ऑप्शन आ गया है। दोस्तों आप फिर आप अपने यूट्यूब पे जाइए और दोस्तों यहाँ पे फिर स्टार्ट पे टच करिए। फिर सेम वही प्रोसेस दोस्तों, यहाँ पे इस तरह से आप टच करिए। यहाँ पे टच करने के बाद आपको कंटिन्यू करना है। दोस्तों इसके बाद फिर आप यहाँ से अपना ईमेल सेलेक्ट करिए। दोस्तों सेलेक्ट करने के बाद आपको फिर इस तरह से दिखाई देगा। दोस्तों आप नीचे आइए, यहाँ पे एक्सेप्ट एग्रीमेंट पे आप टच करिए। दोस्तों इसके टच करने के बाद थोड़ा समय लगेगा, फिर आपके सामने इस तरह से पेज आ जाएगा। दोस्तों अब फिर यहाँ सबमिट पे टच करिए। दोस्तों यहाँ पे कुछ एरर बता रहा है, हम फिर इसको सबमिट पे टच करेंगे, देखते हैं क्या सबमिट हो रहा है। दोस्तों थोड़ा समय बाद फिर देखिए दोस्तों यहाँ पे हम सबमिट पे टच कर रहे हैं। सबमिट पे टच करने के बाद दोस्तों अब देखिए हमारे सामने किस तरह से पेज आता है। दोस्तों आप देख सकते हैं इस तरह से पेज आ गया। अब दोस्तों आप यहाँ टच करिए रीडायरेक्ट पे या ऑटोमेटिक रीडायरेक्ट हो जाएगा। दोस्तों आइए देखते हैं यहाँ पे क्या बताता है। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों ये इन प्रोसेस में बता रहा है। दोस्तों आप इसी तरह से छोड़ दीजिए, अब आपका ये काम हो गया है। दोस्तों मेरा चैनल monetize होने में तीन दिन लगा था। आप देखिए आपका चैनल कितने दिन में monetize होता है। धन्यवाद दोस्तों।